हेलो बच्चों, welcome back. So after exploring the concepts of Newton's laws of motion और उसके बाद pseudo force and inertial and non inertial frame को अच्छे से नेचर में ऑब्जर्व करने के बाद अब बारी है इनके कुछ क्वेश्चंस को, कुछ परिस्थितियों को explore करने की। और यहाँ पर भी हम फॉर्मूला बेस्ड अप्रोच नहीं लगाएंगे, हम लोग वही करेंगे जो हमेशा से करते आए हैं, उन परिस्थितियों से मैथमेटिकली बात करेंगे, जो ज्ञान हमने लेक्चर से हासिल किया है उस ज्ञान के जरिए हम इन परिस्थितियों को explore करेंगे और उनके जवाबों तक पहुंचेंगे। बस हमें मैथमेटिकली बात करनी है उस सिचुएशन से, उस कॉन्सेप्ट के जरिए जो हमने सीखा है। देखो जवाब खुद ब खुद आपके पास चलकर आ जाएगा, ठीक है। तो चलो, ये आपका लेवल 1 वीडियो है, तो इसमें क्वेश्चंस आपके थोड़े इजी होंगे, अप टू द कॉन्सेप्ट होंगे, बट ये आपका एक बेस रेडी करेगा बिगर क्वेश्चंस के लिए जो बस लेंथ में लंबे होते हैं, आसान वो भी इतने ही होंगे जितने ये वाले आपको लगेंगे, ठीक है। चलो, तो यहां पर आप अपने कॉन्सेप्ट को रिवाइज भी कर लोगे और साथ ही साथ उस चीज को पूरे तरीके से अपने सोल के अंदर समा लोगे। जो कॉन्सेप्ट आपने सीखा है जस्ट उसका एक क्विक रिवीजन भी हो जाएगा। प्रोसेस वही है, पॉज करना है आपको वीडियो को, पहले क्वेश्चन को रीड करना है एंड then उसके बाद आगे आप बढ़ोगे, ठीक है। चलो, तो ये रहा आपका पहला question. A body of mass m is suspended by two strings making angle alpha and beta with the horizontal, find the tension in the string, ठीक है। सो ये आपके पास एक सीलिंग है, ठीक है, ये आपके पास एक सीलिंग है जिसमें आपके पास एक बॉक्स है जो कि दो स्ट्रिंग से बंधा हुआ है। एक स्ट्रिंग ये रहा, एक स्ट्रिंग ये रहा, और ये जो दोनों स्ट्रिंग्स हैं ये अल्फा एंड बीटा बना रहे हैं हॉरिजॉन्टल से। सो ये जो एंगल बन रहा है that is alpha, और यहां जो एंगल बन रहा है that is beta, और इस बॉक्स का मास आपको स्मॉल एम दिया हुआ है। तो आपको बताना है find the tension in the string. तो यानी कि आपको यहां पर दोनों स्ट्रिंग के अंदर जो टेंशन प्रोड्यूस हो रहा है उस टेंशन को आपको बताना है। अब डायरेक्टली देखो हम लोग क्वेश्चन पे जंप नहीं करते हैं, जस्ट सॉल्यूशन के लिए नहीं भागना है। सबसे पहले हमें यह सोचना है कि यहां पर हो क्या रहा है। यहां पर हो ये रहा है कि यार ये जो ब्लॉक है मेरे पास मास एम का, इसको एक रस्सी इस डायरेक्शन में खींच रही है, दूसरी रस्सी इस डायरेक्शन में खींच रही है और गुरुत्वाकर्षण नीचे खींच रही है। Now it's time कि क्योंकि ये हमारा पहला क्वेश्चन है, हमें अपने लॉज ऑफ मोशन में जो भी ज्ञान हमने लिया है उसको अपने, अपने आप से एक बार, अ, रिवाइज करना है मन ही मन में और उसको फील करना है। तो भाई देखो, अगर मैं न्यूटन के पहले सिद्धांत की बात करूं तो वो ये होता है कि अगर किसी भी बॉडी पर, अगर कोई भी बॉडी रेस्ट में है या फिर वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है तो वो अपने उसी स्टेट में रहेगी जब तक उस पर फोर्स ना लगे। तो इसलिए हमने क्या डिस्कवर किया इसके बेसिस पर आगे चल के कि फोर्स एक्सीलरेशन प्रोड्यूस करता है और उसका रिलेशन हमें निकल कर आया force is equal to mass times acceleration, क्योंकि फोर्स आपके मास पर भी डिपेंडेंट है और एक्सीलरेशन पर भी डिपेंडेंट है। और हमने लेक्चर के अंदर ये explore किया था कि प्रोपोर्शनैलिटी में प्लस आता है और मल्टीप्लाई आता है, और यहां हमने मल्टीप्लाई क्यों लिया, क्योंकि जीरो मास पे आप फोर्स अप्लाई कर नहीं सकते और जीरो एक्सीलरेशन पर फोर्स एग्जिस्ट करेगा नहीं। तो इस केस में किसी भी एक के जीरो होने पर हमें रिजल्ट में जीरो आना चाहिए था, जो कि प्लस में पॉसिबल नहीं था, मल्टीप्लाई में पॉसिबल था। इसीलिए हमारे पास फॉर्मूला बनकर आया force is equal to mass times acceleration. फिर फर्दर रिवाइज करें तो हमारे पास एक्सीलरेशन एक वेक्टर है, फोर्स भी इसलिए एक वेक्टर हो जाता है क्योंकि vector multiplied by scalar is itself a vector, क्योंकि स्केलर से मल्टीप्लाई होने की वजह से वेक्टर अपनी डायरेक्शन खोएगा नहीं। That is why एक स्केलर को आप एक वेक्टर से मल्टीप्लाई करोगे तो रिजल्ट आपका स्केलर, सॉरी वेक्टर होगा, एज सिंपल एज that.
फिर दूसरे सिद्धांत की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अब इसी से हम कंटिन्यूटी में आगे जाएं तो दूसरे सिद्धांत में हमने सीखा जिस दिशा में फोर्स लग रहा है एक्सीलरेशन उसी डायरेक्शन में होगा, जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है एक्सीलरेशन उसी डायरेक्शन में होगा। और फिर यही हमारा न्यूटन का दूसरा सिद्धांत बना कि जिस दिशा में आप फोर्स लगा रहे हो मोमेंटम चेंज भी उसी डायरेक्शन में होगा। और फिर हमने मोमेंटम के बारे में जाना कि ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्या जस्ट इसकी डेफिनेशन यही है कि it is a product of mass times velocity? नहीं, मोमेंटम के बारे में हमने जाना कि मोमेंटम आपके लिए एक तरीके से वो एबिलिटी है कि आप कितना फोर्स प्रोड्यूस कर सकते हो। जितना मोमेंटम आपके पास होगा उतने आप एबल हो फोर्स को प्रोड्यूस करने के लिए। जितनी तेज आप मोमेंटम चेंज करोगे उतना ज्यादा फोर्स एक्सर्ट करोगे, जितना धीरे आप मोमेंटम चेंज करोगे उतना कम फोर्स आप एक्सर्ट करोगे। ये चीज हमने किससे सीख-, किस चीज, किस परिस्थिति से जानी थी? हमने उस परिस्थिति से जानी थी कि दो ऑब्जेक्ट सामने सामने आ रहे हैं और वो एक दूसरे से टकरा गए, एक दो किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आ रहा है, एक हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आ रहा है, और दोनों जब टकरा गए तो किसको ज्यादा इंपैक्ट मिलेगा। और ये चीज हमने देखा कि आगे चल के हमें पता चला कि यार वेलोसिटी तो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, लेकिन साथ ही साथ यहां मास भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। और वहां से हमने डिस्कवर किया मोमेंटम को, जो कि निकला मास टाइम्स वेलोसिटी वेक्टर। और यहां पे क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर है इसलिए मोमेंटम भी आपका वेक्टर हो गया। और अब जरा इसको देखें हम, एक्सीलरेशन वेक्टर क्या होता है, rate of change of velocity vector with respect to time. आगे मास को मल्टीप्लाई किया हम लोगों ने, ये क्विक रिवीजन है हमारे पास। तो इस चीज को अगर मैं देखूं तो मास को मैं डेरिवेटिव के अंदर ले जा सकता हूं, क्योंकि कांस्टेंट अगर किसी वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाइड है तो वो डेरिवेटिव के बाहर आ जाता है। अब हम क्या कर रहे हैं, ठीक उसका उल्टा करेंगे, तो मास टाइम्स वेलोसिटी वेक्टर का डेरिवेटिव जो है वो आपके पास बन जाता है मास टाइम्स एक्सेलरेशन वेक्टर। और यहां पर ये किसके बराबर है, फोर्स के बराबर है, इसलिए फोर्स क्या हो गया, force vector is equal to rate of change of momentum vector with respect to time, क्योंकि ये क्या है आपका मोमेंटम है। ये सारी चीजें हम लोगों ने डिस्कवर करी। तो अभी हम न्यूटन के सेकंड लॉ तक हम लोग पहुंच गए हैं, ठीक है। जिस डायरेक्शन में आप फोर्स लगाओगे एक्सीलरेशन भी उसी डायरेक्शन में होगा। और इसी चीज को देखकर हम लोगों ने फ्री बॉडी डायग्राम को समझा कि फ्री बॉडी डायग्राम बेसिकली ये Newton, Newton's laws of motion के अंदर नहीं है, ये तो हमारे फ्रेम ऑफ रेफरेंस से जुड़ा हुआ है, ये तो हमारे वेक्टर के ज्ञान से जुड़ा हुआ है, क्योंकि फोर्स एक वेक्टर है, ठीक है। अगर मान लो यहां पर दो फोर्सेस लग रही है, एक फोर्स इस तरफ एक फोर्स इस तरफ, और लेट से एक फोर्स इस तरफ, तो हम जानते हैं अब कि फोर्स आपका वेक्टर है। मान लो ये F1 है, ये F2 है, ये F3 है, तो हम कैलकुलेशन के लिए सबसे पहले क्या चूज करेंगे, अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस, क्योंकि अगर फ्रेम ऑफ रेफरेंस ही नहीं होगा तो आप एंगल्स कैसे बताओगे, आप एंगल्स नहीं बताओगे तो अपनी कैलकुलेशंस को कैसे करोगे। और फ्रेम ऑफ रेफरेंस चूज करना टोटली हमारे हाथ में होता है। मैं चाहूं तो इसको इस तरह से सॉल्व कर सकता हूं और यहां पर एंगल ले सकता हूं थीटा, यहां पर एंगल लूंगा फाई, यहां पर एंगल लूंगा अल्फा, और फिर F2 को मैं कंपोनेंट्स में डालूंगा तो F2 का क्या हो जाएगा, F2 cos phi, और इधर कंपोनेंट आएगा F2 sin phi। F1 के कंपोनेंट्स लूंगा F1 cos theta और यहां पर हो जाएगा F1 sin theta, और फिर यहां पर कंपोनेंट लूंगा F3 के तो F3 cos alpha और यहां पर आ जाएगा F3 sin alpha. अब जो न्यूटन का दूसरा सिद्धांत था बस उसी का तो इस्तेमाल करना है, और क्या, एक्स डायरेक्शन में फोर्सेस हमने डिस्ट्रीब्यूट कर लिए और वाई डायरेक्शन में हमने डिस्ट्रीब्यूट कर लिए, और परपेंडिकुलर वेक्टर्स जो होते हैं वो अपना अपना काम करते हैं, ये ज्ञान हमने वेक्टर्स में से लिया था। तो यहां पर एक्स डायरेक्शन में जो भी आपका नेट फोर्स होगा, सीधा सा लॉजिक, एक फोर्स मुझे 5 न्यूटन से खींच रहा है, एक फोर्स 10 न्यूटन से खींच रहा है, और इधर एक फोर्स मुझे, अ, क्या कहते हैं, मान लो 4 न्यूटन से पीछे की तरफ खींच रहा है, तो 10 और 5 मिलके मुझे इधर खींच रहे हैं, तो 15 न्यूटन का फोर्स मुझे इधर खींच रहा है, सेम डायरेक्शन और, अ, सेम एक्सिस पर, तो दोनों ऐड हो गए। वेरस ये मुझे रोकने की कोशिश कर रहा है जो 4 न्यूटन का फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो 15 खींच रहा है, 4 अपोज कर रहा है, तो नेट फोर्स मेरा इस डायरेक्शन में क्या होगा, एज सिंपल एज that. तो नेट फोर्स मेरा वहां क्या होगा, 15 माइनस 4 जो कि हो गया 11 न्यूटन। तो ओवरऑल मैं 11 न्यूटन के फोर्स से इस डायरेक्शन में खींचा चला जा रहा हूं। तो net force is equal to <coughs> mass times acceleration, Newton का दूसरा सिद्धांत, और उसी को हम फ्री बॉडी डायग्राम में अप्लाई करेंगे। और वो क्या होगा, ये एक्स डायरेक्शन में है, ये एक्स डायरेक्शन में, और दोनों सेम डायरेक्शन में है, एरो, एरोज देखे हम, तो F one cos theta plus F two cos phi minus, ये दोनों खींच रहे हैं, ये अपोज कर रहा है, minus F three cos alpha. अगर मैंने ये डायरेक्शन मैंने अपना एक्सीलरेशन लिया तो वही इसको मैं मतलब पहले इसको लिख देता हूं mass times acceleration in x direction. Whereas अगर मैं एक्सीलरेशन इस डायरेक्शन में लेता, ठीक है, तो मेरे पास आता F three cos alpha minus F one cos theta minus F two cos phi, क्योंकि अगर मैंने एक्सीलरेशन इधर लिया है तो ये उस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है, ठीक है, और ये दोनों क्या कर रहे हैं, उसी डायरेक्शन को अपोज कर रहे हैं, इसलिए ये पॉजिटिव और ये negative, then that will be equal to mass times acceleration in negative x direction. ये तो स्पेसिफाई करने के लिए है। बाकी अब देखो यहां पर मैंने इनके साइन नहीं दिए हैं, ऑब्वियसली अगर इनकी वैल्यू इससे बड़ी होगी तो ये प्लस वाला पार्ट नेगेटिव वाले पार्ट से बड़ा होगा, तो एक्सीलरेशन पॉजिटिव आएगा। अगर ये चीज इससे छोटी होगी, अगर इनका सम इससे छोटा होगा तो आंसर खुद ब खुद नेगेटिव आएगा, और जैसे ही नेगेटिव आंसर आया, आपने ये डायरेक्शन एक्सीलरेशन चूज करी थी, अगर आंसर मान लो प्लस फाइव आ गया तो वो उसी डायरेक्शन में एक्सीलरेट कर रहा है, लेकिन अगर माइनस फाइव आ गया तो वो अपोजिट डायरेक्शन में एक्सीलरेट कर रहा है, एज सिंपल एज that. और यही काम मुझे वाई डायरेक्शन में करना है कि भाई दिस, uh, दिस ऊपर की तरफ अगर मैंने एक्सीलरेशन इन वाई डायरेक्शन लिया तो this minus this minus this is equal to mass times acceleration in y direction. तो भाई यहां पर एक्स की एक्सीलरेशन निकाल सकता हूं, वाई का एक्सीलरेशन निकाल सकता हूं, और एक्सीलरेशन मेरे पास वेक्टर है, तो ए एक्स का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर का अंडर रूट मुझे रिजल्टेंट एक्सीलरेशन प्रोवाइड, अ, प्रो-, अ, प्रोवाइड कर देगा। और यहां पर ए एक्स ए वाई जब मैंने लिया तो ये रिजल्टेंट एक्सीलरेशन आ गया, ये है ए एक्स वेक्टर, ये है ए वाई वेक्टर, और इसमें जो एंगल है मान लो वो अल्फा है, ठीक है, या-, यहां बीटा ले लेता हूं, ठीक है। तो अब मैं टैन बीटा कैसे निकालूंगा, simply perpendicular upon base, A Y upon में ए एक्स, और जो भी इसका रिजल्ट आएगा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री करके मैं इसका रिजल्ट निकाल लूंगा, ठीक है। सो देखो कितनी जल्दी रिवाइज होने लगा। ये चैप्टर बहुत ही आसान है, हमें सिर्फ नेचर से बात करनी थी जो कि हमने लेक्चर 1 के अंदर किया और लेक्चर 2 के अंदर किया। लेक्चर 1 के अंदर हमने फोर्सेस को समझा, उसका रिलेशन समझा, मोमेंटम को समझा, एक्सेलरेशन के साथ उसको कनेक्ट किया और न्यूटन के तीनों नियमों को नेचर में ऑब्जर्व करके हमने ढूंढा। वेयरएज लेक्चर 2 के अंदर हमने देखा कि ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से चीजों को देखना स्टार्ट किया कि ऑब्जर्वर अगर रेस्ट में है तो सब कुछ Newton's laws of motion के हिसाब से चल रहा है, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो भी वो Newton's laws of motion के हिसाब से वर्क कर पा रहा है, सही कैलकुलेशंस कर पा रहा है। लेकिन अगर वो एक्सेलरेट कर रहा है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन से करे या वेरिएबल एक्सेलरेशन से करे, खैर हमने सिर्फ कांस्टेंट एक्सेलरेशन को explore किया है, वेरिएबल एक्सेलरेशन को explore करने वाली वीडियो थोड़े टाइम बाद आएगी, वैसे भी वो आपके अभी करंट सिनेरियो या करंट सिलेबस में नहीं है, लेकिन उसको मैं आपको लेकर आऊंगा। जब आप थोड़े और वेल मैच्योर हो जाओगे इस चीज में, कैलकुलस वगैरह में अपनी हैबिट्स बना लोगे, तो मैं वेरिएबल एक्सेलरेशन के लिए आपको, आ, उसकी वीडियो में जरूर डालूंगा इसके ऊपर, आ, आपके कॉलेज में जाने से पहले पहले, ठीक है। अब बचता क्या है हमारा रिवीजन के लिए, न्यूटन का तीसरा सिद्धांत। वो ये है सिंपल कि अगर मैं इस बॉडी पर फोर्स लगा रहा हूं, जितना फोर्स मैं इस पर लगा रहा हूं उतना ही फोर्स ये मुझ पर लगा रही है, काम खत्म, दी एंड, ठीक है। और एक लास्ट चीज, यही आपका न्यूटन का तीसरा सिद्धांत, और हमने इसको टग ऑफ वॉर से, आ, आ, समझा था उसको, आ, जो दो बच्चे मुझे खींच रहे थे, एक इधर खींच रहा था एक इधर खींच रहा था, उस चीज से हमने इसको ऑब्जर्व किया था। वही आपका न्यूटन का तीसरा नियम है। पूरा चैप्टर आपका रिवाइज हो गया पहला क्वेश्चन करने से पहले। अब हमारे पास वो मोमेंटम आ चुका है जो हमें एबिलिटी देगा सारे क्वेश्चन को करने के लिए। और हाँ, साथ ही साथ आपको एक चीज और ध्यान रखनी है, ठीक है, जब मैं फ्री बॉडी डायग्राम बना रहा हूं तो इस दौरान, इस दौरान मैं बेसिकली क्या कर रहा हूं, मैं फोर्सेस को कंपोनेंट में तोड़ रहा हूं, तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस मैं अपनी मर्जी से ले सकता हूं, ठीक है। मुझे यहां पर फ्रेम ऑफ रेफरेंस के लिए कोई रूल नहीं बनाना है। फ्रेम ऑफ रेफरेंस का मतलब यह है कि आप अपनी, आ, अपनी कन्वीनियंस के अनुसार अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस ले लो। जैसे मैंने पिछली बार इस तरह फ्रेम ऑफ रेफरेंस लिया था, मैं इसी चीज के अंदर मान लो एक फोर्स जो है जिस डायरेक्शन में है अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस ऐसे भी चूज कर सकता हूं, और ये काम हमने मोशन में करके देखा है और उससे हमारी कैलकुलेशंस कितनी ज्यादा आसान हो रही है। याद करो वो प्लेन वाला क्वेश्चन, <clears throat> अगर मैं एक्स और वाई जो मैं जनरली बनाता हूं उस तरह फ्रेम ऑफ रेफरेंस ले रहा था तो भी क्वेश्चन सॉल्व हुआ, लेकिन वहां पर टाइम ज्यादा लगा क्योंकि वहां पर नंबर ऑफ इक्वेशंस ज्यादा बन रही थी और उसमें ज्यादा वेरिएबल्स को ढूंढना पड़ रहा था। लेकिन जब मैंने उस फ्रेम ऑफ रेफरेंस को उस प्लेन वाले क्वेश्चन में, I think वो आपकी थर्ड, थर्ड क्वेश्चन वाली जो क्वेश्चन आंसर वाली जो वीडियो थी उसके थर्ड वीडियो के अंदर वो क्वेश्चन है, I guess so, ठीक है। <clears throat> बट अगर आप देखकर आए होगे तो आप समझ गए होगे कि एक प्लेन है जो नॉर्थ ईस्ट वाली डायरेक्शन में जा रहा है, 500 किलोमीटर का डिस्टेंस है, ठीक है। विंड जो है नॉर्थ डायरेक्शन में जा रही थी 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से। उस वाले क्वेश्चन के अंदर जब हमने फ्रेम ऑफ रेफरेंस प्लेन की डायरेक्शन में लिया, हमारी कैलकुलेशन चुटकी बजा के दो स्टेप्स के अंदर कंप्लीट हो गई। तो आपको सॉल्यूशन तक पहुंचना है, साथ ही साथ अपनी इंटेलिजेंस का भी यूज करना है, ठीक है। चलो तो देखो भाई, यहां पर सारी कहानी हमने एक बार रिवाइज कर ली है और अब हम यहां पर वापस से इस क्वेश्चन पे जाएंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वैसे तो अब मुझे ये ड्राइंग भी इरेज करनी ही पड़ेगी। तो भाई यहां पर सिंपल सा लॉजिक, आपको क्या करना है भाई, क्वेश्चन करने से पहले अपने, अपने कॉन्सेप्ट को एक बार रिवाइज कर लो और उसके बाद देखो आपका काम कितनी आसानी से हो जाएगा। तो भाई यहां पर एक बॉक्स है जिसको एक रस्सी यहां खींच रही है, दूसरी रस्सी यहां खींच रही है और ये एक फ्लोर से जुड़ी हुई है, ठीक है। तो भाई इस रस्सी में जो टेंशन है that is your T one, इस रस्सी में जो टेंशन है that is T to. पहली रस्सी जो है वो अल्फा एंगल बना रही है, दूसरी रस्सी जो है वो बीटा एंगल बना रही है और इसका मास है स्मॉल एम, ठीक है। तो यहां पर आपको ये बात तो पता चल गई है। हाँ, एक पॉइंट और कि जब आप फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हो तो उसमें आप कौन से फोर्सेस को दिखाते हो, ठीक है। देखो अगर एक बॉ-, एक, एक बॉडी है ये बॉडी जो है ये मेरे हाथ पे रखी हुई है, तो ऑब्वियसली ये जो डस्टर है ये मेरे हाथ पर फोर्स लगा रहा है, वेयरएज मेरा हाथ जो है वो डस्टर पे फोर्स लगा रहा है। तो फ्री बॉडी डायग्राम में उन फोर्सेस को ही लूंगा जो इस डस्टर पे लग रहे हैं, क्योंकि ये जिस पर फोर्स लगा रहा है उसका मोशन इसके फोर्स से डिटरमाइन होगा, लेकिन इस बॉक्स का मोशन, इस डस्टर का मोशन डिटरमाइन होगा इस पर जो फोर्सेस लग रहे हैं उनसे। तो बस इतनी सी चीज को हमें ध्यान रखना है, और ये ध्यान भी क्या रखना है, नेचर से हमें इस बात को कम्युनिकेट किया है तभी हम इस बात को समझ पाए कि भाई ये कितना भी फोर्स लगा ले उससे इसके मोशन पे इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है, लेकिन इसको अगर मूव करना है तो इस पर लगने वाले फोर्सेस इस पर एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करेंगे। बस अब आपका पूरा Newton's laws of motion देखो, पूरा का पूरा Newton's laws of motion आपका रिवाइज हो गया चंद सेकंड के अंदर, ठीक है। अब देखो अब क्वेश्चंस करना कितना आसान हो जाएगा। तो भाई यहां पर मैं इस बॉक्स का फ्री बॉडी डायग्राम जब बनाऊंगा तो मैं ये देखूंगा कि इस बॉक्स पर कौन-कौन से फोर्स लग रहे हैं। तो भाई यहां पर लेता हूं मैं बॉक्स को, ठीक है, टी वन फोर्स यहां पर है तो इसके कंपोनेंट्स ले लेता हूं। सबसे पहले अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ठीक है, फ्रेम ऑफ रेफरेंस मैंने चूज कर लिया। तो यहां पर हो जाएगा मेरे पास टी वन कॉस अल्फा और ऊपर की डायरेक्शन में हो जाएगा T one sine alpha. Similarly इस डायरेक्शन में एरो देना बहुत जरूरी है, इससे आपको डायरेक्शन स्पेसिफाई हो जाती है। तो ये बन गया टी टू साइन बीटा, माफ करना यहां पर कॉस आएगा, ठीक है, क्योंकि बेस वाली लाइन है जिसके साथ एंगल कनेक्टेड होता है वहां पर कॉस आता है, कॉस बीटा, और यहां पर आ जाएगा टी टू साइन बीटा, और नीचे की तरफ लगने वाला फोर्स मास इंटू ग्रेविटी यानी कि उसका वेट। तो अब यहां पर जो एक्स और वाई में फोर्सेस हैं उनको हम लिख लेते हैं और बस हमारा काम हो गया। तो इस डायरेक्शन में फोर्स है मेरे पास टी वन कॉस अल्फा, इस डायरेक्शन में फोर्स है मेरे पास टी वन साइन अल्फा, ठीक है, इस डायरेक्शन में फोर्स है मेरे पास टी टू कॉस बीटा और इसी डायरेक्शन में है मेरे पास टी टू साइन बीटा और नीचे की तरफ है मेरे पास एम जी। काम खत्म। अब देखो इस सिचुएशन को देखो, यहां पर देख के आपको क्लियरली अंदाजा लग रहा है कि ये जो सिस्टम है ये किसमें है, रेस्ट पे है, यानी कि acceleration in x direction zero, acceleration in y direction क्या होगा, जीरो होगा। इसका मतलब क्या है, लेफ्ट और राइट वाले फोर्स, ठीक है, सिंपली लेफ्ट वाला फोर्स और राइट वाला फोर्स मैं कब रुका रहूंगा, जब दोनों तरफ से बराबर फोर्स लगेगा, तो लेफ्ट वाला फोर्स और राइट वाला फोर्स आपके क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। जीरो एक्सेलरेशन में वही मतलब हुआ। अदरवाइज आप मैथमेटिकली कर लो, टी वन कॉस अल्फा, मान लो इधर एक्सेलरेशन ले लो, T one cos alpha minus T two cos beta is equal to mass times acceleration. अब एक्सेलरेशन जीरो है तो वो जीरो हो गया, तो this minus this is equal to zero, तो ये और ये क्या हो गए, इक्वल हो गए। और आपका यहां पर पहली इक्वेशन आ गई और वो क्या है कि T one cos alpha right वाला फोर्स लेफ्ट वाले फोर्स के बराबर हो गया, that is T two cos beta. ये बन गई आपकी इक्वेशन नंबर वन। काम खत्म। पहले क्वेश्चन में टाइम लगा रहा हूं, उसके बाद तो देखो आप खुद ब खुद आपका मोमेंटम गेन हो जाएगा और फटाफट क्वेश्चन होने स्टार्ट हो जाएंगे। अब सिमिलरली वाई डायरेक्शन में देखो क्या, क्योंकि ये रेस्ट में है तो वाई में भी रेस्ट में हो गया, तो भाई ऊपर के फोर्स इज इक्वल टू नीचे के फोर्स, तो यहां पर आ जाएगा टी वन साइन अल्फा ऊपर है और T2 साइन अल्फा भी, T2 साइन बीटा ये भी ऊपर है और किसके बराबर होगा, नीचे वाले फोर्स के, जो कि mg के इक्वल है। ये आ गई सेकंड इक्वेशन। अब छठी क्लास में आपको पहली बार क्या सिखाया जाता है, सिंप्लीफाई करना। ये चैप्टर आपका बस ऐसा ही चलने वाला है, इतना ही इजी है। अब आपको क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। आपके पास T1 है, T1 है, T2 है, T2 है, ठीक है। आपको T1 और T2 निकालना है, तो भाई यहां से T2 निकाल लेते हैं, ठीक है। तो T2 यहां पर क्या हो जाएगा, T2 is equal to T1 cos alpha upon में कॉस बीटा। यहां सिर्फ आपके जवाब जो होंगे ना वो फैंसी से लगेंगे, लेकिन होगा प्रोसेस क्या, बड़ा ही सिंपल। एफबीडी बनाया, फोर्सेस को हमने रखा एक्स और वाई डायरेक्शन में, मास टाइम्स एक्सीलरेशन के बराबर किया, रेस्ट में है तो इधर का फोर्स उधर के फोर्स के बराबर, या फिर आप एम ए लगा दो, ए तो जीरो है, अपने आप आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। सेम काम ऊपर वाली डायरेक्शन में, और यहां पर हमारा रिजल्ट आ गया। और अब देखो T two is equal to T one cos alpha upon में कॉस बीटा, और यहां पर पुट करते हैं T one sine alpha plus T two की जगह मैं लिख दूंगा T one, T one sine beta, माफ करना, T one cos alpha, T one cos alpha upon में कॉस बीटा, और मल्टीप्लाई यहां क्या बचा, sine beta, sine beta is equal to M G के इक्वल आ गया। सिंपल, आप टी वन को कॉमन ले लो, तो टी वन को हम यहां से कॉमन ले लेते हैं और साइन अल्फा कॉस बीटा हो जाएगा, साइन अल्फा कॉस बीटा। अब तो मैं मैथ्स ही कर रहा हूं बस, और फिर यहां आ जाएगा cos alpha sine beta is equal to M G. नीचे क्या है मेरे पास, डिवीजन में है मेरे पास कॉस बीटा, हो गया मेरे पास, देखो काम मेरा सॉल्व हो गया। अब यहां पे थोड़ा सा, आ, ट्रिग्नोमेट्री का ज्ञान, ठीक है, sine A cos B plus cos A sine B is equal to sine A plus B, तो ये बन जाएगा साइन अल्फा प्लस बीटा। तो कॉस बीटा यहां लेके जाते हैं, तो यहां पर आ गया T one is equal to cos beta यहां लेके गए, तो ये बन जाएगा M G cos beta divided by, ये क्या है मेरे पास, ये है मेरे पास साइन अल्फा प्लस बीटा, काम खत्म। तो यहां पर आ जाएगा साइन अल्फा प्लस बीटा, आपके पास टी वन आ गया, बचा क्या आपके पास टी टू, तो टी टू भी देखो आपको निकल गया। टी टू क्या है, टी वन, टी वन लिख लेता हूं मैं पूरा का पूरा, M G cos beta upon में sine alpha plus beta multiply यहां पर है cos alpha by cos beta, cos alpha by cos beta. तो अब आप देख ही सकते हो कॉस बीटा कॉस बीटा कट जाएंगे, ये कॉस अल्फा यहां आ जाएगा। तो बस रब करता हूं और यहां पर अब मैं कॉस अल्फा लिख देता हूं। लो भाई टी वन और टी टू देखो आ गया। प्रोसेस कितना सिंपल है ना, पूरी चीज रिवाइज भी कर ली हमने और क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से कर लिया। अब आपके आंसर थोड़े फैंसी दिखना स्टार्ट हो जाएंगे इन चैप्टर से, लेकिन फैंसी दिखने का मतलब वो दिखने में बड़े ब्यूटीफुल से लगेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो हार्ड है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। इन चैप्टर्स के अंदर आपके सिर्फ सिंप्लीफिकेशंस लंबे हो सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन इतना ही सिंपल रहने वाला है, इतना ही सिंपल है आपका Newton's laws of motion. Nature से कम्युनिकेट करो, देखो हम डायरेक्ट क्वेश्चंस पे जंप करेंगे तो हमेशा परेशान होंगे, पहले नॉलेज और उसके बाद mathematical communication with these questions, क्योंकि क्वेश्चंस मात्र एक परिस्थिति होती है और कुछ नहीं, ठीक है। चलो तो अब बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप तब तक उसको रीड करो, मैं यहां पे रब कर लूं, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, दो बॉडीज हैं जिनका मास, एक मिनट रब कर लें फटाफट, ठीक है। टू बॉडीज है जिसका मास है M one and M two are connected by a light string going over a smooth uh, smooth pulley at the end of the incline, ठीक है। तो भाई यहां पर हमें ड्राइंग बनानी होगी, तो ये रहा मेरे पास इंक्लाइन, ठीक है, इंक्लाइन ये रहा, यहाँ पर एक पुली है और पुली को बोला गया है स्मूथ। स्मूथ का मतलब होगा कि वहां पर फ्रिक्शन एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। और स्ट्रिंग को भी लाइट लिया गया है, यानी कि टेंशन जो मैंने रोप के बारे में आपको बताया था, क्योंकि आप रोप को मासलेस लेते हो इसलिए थ्रू आउट द स्ट्रिंग आपका टेंशन क्या होता है, सेम होता है। वेयर इन रियलिटी रोप आपकी मासलेस नहीं होती है, इसलिए उसमें टेंशन हर पॉइंट के साथ वेरी करता है। लेक्चर वन में हमने इस चीज को, अ, ऑब्जर्व किया था। The masses are M one M two, तो भाई यहां पर जो मास है दैट इज एम वन और यहां पर जो मास है दैट इज एम टू, ठीक है। एम टू जो है वो ऐसे कनेक्टेड है, ये एक स्ट्रिंग से कनेक्टेड है, तो यहां पर ये कनेक्टेड हो गए। सिस्टम आपका रेस्ट पे है, ठीक है, यहां पर एंगल थीटा है, गिवन है कि सिस्टम मेरा रेस्ट पर है, ठीक है। Find the angle, angle of the incline and the force exerted by the incline on the body of mass M one. तो आपको यहां पर इस एंगल को फाइंड करना है और ये जो इंक्लाइन इस पर फोर्स लगा रही है, यानी कि यहां पे जो नॉर्मल फोर्स होगा, हमें इसको फाइंड करना है, ठीक है। तो अभी के लिए मैं इसको गायब करता हूं, सिंपल। अब यहां पर क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, अपने ज्ञान से और मैथमेटिकली इससे बात करके, ठीक है। तो भाई यहां पर मैं जानता हूं कि रस्सी है, सिंपल। देखो क्वेश्चन करने की जल्दी नहीं करनी है, आज हमें हर चीज को सोचना है ताकि एग्जाम में ना सोचना पड़े, ठीक है। अब मैं यहां पर इस रस्सी को और इस मास को देखूंगा तो मैं कह सकता हूं डायरेक्टली कि भाई टेंशन ऊपर है, बट ऐसे मत करो। आप यहां पर एक बार फिर से उस कॉन्सेप्ट को फील करो कि यार रस्सी है, रस्सी से एक बॉडी लटकी हुई है, तो ये जो बॉडी है वो रस्सी को नीचे खींचना चाहती है, तो रस्सी इस बॉडी को कहां खींचेगी, ऊपर खींचेगी। अच्छा, इसलिए मैं इस बॉडी का जब फ्री बॉडी डायग्राम बना रहा हूं तो टेंशन ऊपर दिखा रहा हूं, वेराज अगर मुझे रोप पे टेंशन दिखानी होगी तो वो नीचे की तरफ होगी। मेरा रोप वाला पार्ट रिवाइज हो गया, ठीक है। इस तरह से मैं अपने कॉन्सेप्ट को रिवाइज कर रहा हूं। तो भाई टेंशन हम ऊपर तो दिखा देते हैं, लेकिन ऐसे दिखा के ये देखो ये एक आदत बन जाती है। अगर मुझे फ्री बॉडी डायग्राम रोप का बनाना हुआ तो मेरे लिए कंफ्यूजन होगी, तो अपने कॉन्सेप्ट को यहां पर करो रिवाइज, ठीक है। तो मैं यहां पर लिखता हूं पहला step F B D of M two, F B D of M two लिखता हूं और यहां पर एम टू बनाता हूं। एम टू पर लगने वाले फोर्स टेंशन ऊपर, जो कि मुझे दिख गया यहां पर, क्योंकि ये ब्लॉक रस्सी को नीचे खींचेगा तो रस्सी उस ब्लॉक को ऊपर खींचेगी, ठीक है। और यहां पर लगेगा गुरुत्वाकर्षण बल, यानी कि उसका वेट। तो यहां पर ये दोनों चीजें आ गई। अब क्योंकि सिस्टम रेस्ट पर है तो ऊपर का फोर्स और नीचे का फोर्स क्या होगा, आपका बराबर होगा। तो इस एफबीडी से मुझे मिल गया कि T is equal to M two G के इक्वल है। ये मेरी फर्स्ट इक्वेशन आ गई, एज सिंपल एज दैट। अब यहां पर चलते हैं एफबीडी ऑफ एम वन पे, तो एम वन का एफबीडी बनाते हैं हम लोग, जो कि क्या होगा, एफबीडी ऑफ एम वन, ठीक है। अगर मैं एम वन को देखूं तो भाई, अ, एफबीडी बनाने के लिए मुझे क्या चाहिए, फ्रेम ऑफ रेफरेंस। तो मैं अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस देखो ऐसे लूंगा, ये मेरा एक्स डायरेक्शन, ये मेरा वाई डायरेक्शन, ठीक है। तो ये रहा मेरा एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन। अब देखो यहां पर एम जी, एम जी जो होगा वो ऑब्वियसली कहां लगेगा, एम वन जी कहां लगेगा, नीचे की तरफ, ठीक है। मेरा एक्स डायरेक्शन कहां है, इसको अच्छे से बना देता हूं, ठीक है। मेरा एक्स डायरेक्शन ये रहा, वाई डायरेक्शन ये रहा, ठीक है।
अब सिंपली ये एंगल थीटा है तो ये एंगल कितना होगा, 90 माइनस थीटा, तो ये एंगल हो जाएगा थीटा, काम खत्म, ठीक है। तो अब मैं अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस के अकॉर्डिंगली इस फोर्स को डिस्ट्रीब्यूट करूंगा, ठीक है, इस फोर्स को डिस्ट्रीब्यूट करूंगा। और एक और चीज, ये ब्लॉक इंक्लाइन पर रखा हुआ है, यानी उस पर फोर्स लगा रहा है, तो इंक्लाइन इस पे वापस फोर्स लगा रहा है। तो फ्री बॉडी डायग्राम में मैं कौन सा फोर्स लूंगा, जो इस ब्लॉक पर लग रहा है, तो इस ब्लॉक पर जो एक, जो फोर्स इंक्लाइन उस पर लगा रहा है that is your normal force. तो मैंने यहां पर नॉर्मल दिखा दिया, एम वन जी दिखा दिया। और कौन सा फोर्स है यहां पर, यस, इस डायरेक्शन में ये ब्लॉक रस्सी को नीचे खींच रहा है, तो रस्सी इसको ऊपर खींच रही है, तो इस पे इस डायरेक्शन में लग रहा है टेंशन टी, काम खत्म। और ऐसा फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेने का मुझे बेनिफिट क्या मिला कि मेरे दो फोर्सेस ऑलरेडी परपेंडिकुलर एक्सिस पे लाई करते हैं, तो अब मुझे सिर्फ एक ही फोर्स को कंपोनेंट में तोड़ना होगा। अगर मैं ये वाला फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेता तो मुझे दो फोर्सेस को कंपोनेंट्स में तोड़ना पड़ता, जिससे आंसर आता, लेकिन कैलकुलेशंस में और सिंप्लीफिकेशन करना पड़ता, ठीक है। तो भाई एम वन जी है, ये थीटा वाली लाइन है, तो यहां पर जो कंपोनेंट हो जाएगा वो हो जाएगा M one G cos theta, और यहां जो कंपोनेंट हो जाएगा ये हो जाएगा M one G sine theta, काम खत्म। अगेन अब सिस्टम किसमें है आपका, रेस्ट में है। क्वेश्चन हो गया, एक्स डायरेक्शन के फोर्सेस जो होंगे वो एक दूसरे को बैलेंस करेंगे, यानी कि this is equal to this. तो यहां पर मुझे एक इक्वेशन मिल गई कि T is equal to M one G sine theta. इस वाले केस में मुझे मिल गया टी किसके बराबर है, M one G sine theta के, और प्रीवियस केस में मुझे मिला था टी किसके बराबर था, एम टू जी के बराबर। तो T M one G sine theta के बराबर और टी एम टू जी के बराबर भी, तो यहां से आपने साइन थीटा निकाल सकते हो। जी से G cancel, sine theta is M two upon में एम वन, और बस आप यहां पर ट्रिग्नोमेट्री के डाटाबेस का इस्तेमाल करोगे तो यहां पर आ जाएगा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री हम इसीलिए सीखते हैं, sine inverse M two upon में एम वन, ये बन गया आपके पास एंगल। तो हमने एंगल फाइंड कर लिया। अब मुझे नॉर्मल फोर्स बतानी है, अगला पार्ट जो है मुझे ये नॉर्मल फोर्स बताना है, तो वो भी सॉल्व हो गया। भाई वाई डायरेक्शन में देखो, इस डायरेक्शन में देखो, इस डायरेक्शन में भी ये रेस्ट पर है, तो नॉर्मल और एम वन जी आपके क्या होंगे, इक्वल होंगे। Then normal is equal to M one G cos theta, आपका काम यहां पर हो गया। So this is your, this is your normal force. अब आपको यहां पर, आ, कॉस थीटा लिखा हुआ है, आप चाहो तो उसको, आ, ये कर सकते हो, आ, यही आंसर है। ऐसे देखा जाए तो वो कहते हैं ना हम लोगों को थोड़ा बहुत शो ऑफ करना है, तो शो ऑफ करने के लिए कॉस थीटा को मैंने लिख दिया one minus sine square theta, ठीक है। कॉस स्क्वायर थीटा क्या होता है, one minus sine square theta, but यहाँ पर कॉस स्क्वायर नहीं है, कॉस थीटा है, इसलिए इस तरह लिख दिया। और यहाँ पर हो गया मेरा normal is equal to M one G under root of one minus sine theta किसके बराबर है, एम टू अपॉन में एम वन के, ठीक है, एम टू अपॉन में एम वन, तो ये बन जाएगा एम टू स्क्वायर अपॉन में एम वन स्क्वायर। ये लो, तो भाई ये थोड़ा शो ऑफ वाला आंसर हो गया, ये डायरेक्ट आंसर हो गया, काम खत्म। हम बस इन्हीं चीजों को देख के कहते हो ओहो भाई क्या फॉर्मूला है, ये कुछ भी है नहीं है, these are not formulas, these are results जो कि आपने इस परिस्थिति को ऑब्जर्व करके खुद ढूंढ लिए। आपने सिर्फ अपने ज्ञान को अप्लाई किया, जवाब तो खुद ब खुद निकल कर आ गया ना। The thing is अपना कॉन्सेप्ट जो नॉलेज मेरे पास है अप्लाई करी। अगला काम जो छठी सातवीं में हमने सीखा सिंप्लीफिकेशन का वो किया। अगर आपने ज्ञान से ही अप्लाई किया है तो सिंप्लीफिकेशन में आप गलती कभी नहीं करोगे, क्योंकि इसके लिए आप ऑलरेडी चार पांच साल का तजुर्बा ले चुके हो, तो अपने आप आंसर सही आएगा। हाँ, कभी-कभी सिली मिस्टेक की वजह से प्लस माइनस की गड़बड़ी हो जाती है, कोई बात नहीं, दोबारा कर लेना उसे, काम खत्म। इतना आसान है ये वाला पार्ट, ठीक है।
चलो तो देखो क्वेश्चन हो गया यहाँ पर। अब बढ़ते हैं आपके अगले प्रश्न की तरफ। आप यहाँ पर उसको रीड करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। अब बुलेट मूव्स एट 250 मीटर पर सेकेंड, एक सेकेंड मैं इसको इरेज कर दूं। हम्म। अब bullet moves at 250 metre per second, ठीक है, तो मैं डाटा लिख लेता हूं। वेलोसिटी ऑफ बुलेट कितनी है यहाँ पर, 250 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। पेनिट्रेट्स 5 सेंटीमीटर, ठीक है, तो कोई एक चीज है जिसमें वो जब हिट करा तो वो यहां से 5 सेंटीमीटर तक उसने पेनिट्रेट किया, ठीक है, इनटू अ ट्री। अच्छा ट्री, ये पेड़ का तना है, उसमें उसने पेनिट्रेट किया। Assuming that force exerted by the tree limb is uniform, तो आपको ऐसा एज्यूम करना है कि भाई ट्री ने जो फोर्स लगाया उस बुलेट पर वो यूनिफॉर्म फोर्स था, ठीक है। Find the magnitude of mass of, find the magnitude, find its magnitude. अच्छा आपको फोर्स का मैग्नीट्यूड बताना है, गिवन है mass of bullet is 10 gram, ठीक है, मास ऑफ बुलेट क्या है, 10 ग्राम है। तो अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, यहां पर मास ग्राम में दिया है, वेलोसिटी मीटर पर सेकंड में दी है। इन इंडिया हम लोग जो, अ, यूनिट सिस्टम फॉलो करते हैं, हम फॉलो करते हैं एमकेएस सिस्टम, ठीक है। तो ये आपका मीटर है, ये आपका मीटर है, ये आपका किलोग्राम है, किलोग्राम है, और टाइम आपका सेकंड में है, ठीक है। तो देखा जाए तो मीटर और सेकंड तो आ रहा है, बट जो मास है आपका वो ग्राम में है, तो ऑब्वियसली मुझे इसको किलोग्राम में कन्वर्ट करना होगा। तो 10 ग्राम को अगर मुझे किलोग्राम में कन्वर्ट करना है तो 10 को 1 ग्राम एक बटा हजार किलोग्राम के बराबर होता है, तो 1000 से डिवाइड किया और यहां पर ये बन जाएगा केजी, तो जीरो जीरो, ओ सॉरी एक ही जीरो कटेगा, माफ करना, ठीक है। तो ये बन जाएगा मेरे पास जीरो पॉइंट एक दो, zero point zero one K G, ठीक है, zero point zero one K G बन गया मेरे पास। यहां पर आ गया बुलेट का मास, ठीक है। <clears throat> अब देखो <clears throat> तो भाई 5 सेंटीमीटर इसने पेनिट्रेट किया, यानी कि, यानी कि भाई फोर्स निकालने के लिए मुझे क्या चाहिए, मास टाइम्स एक्सीलरेशन। तो मुझे यहां पर इसका एक्सीलरेशन चाहिए, और यहां पर एक्सीलरेशन नहीं है, रिटार्डेशन है, तो यानी कि पेड़ जो फोर्स लगा रहा है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में लगा रहा है, इसलिए नेगेटिव एक्सीलरेशन मिलेगा। तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड, अब ये भी देखो सेंटीमीटर में है, तो मुझे इसको कन्वर्ट करना होगा किसमें, मीटर में। तो 5 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर को मैं डिवाइड करूंगा 100 से, तो ये बन जाएगा मेरे पास, अ, zero point zero five, zero point zero five, ये 1 पॉइंट बनेगा जीरो फाइव मीटर। अच्छा तो यहां पर एक और जीरो आएगा, zero point zero zero one K G, ठीक है। चलो सो अब देखो, नहीं नहीं नहीं, माफ करना, माफ करना, ये तीन ही जीरो आएंगे, तीन ही जीरो आएंगे, क्या कर रहा हूं मैं, zero point zero one K G, ठीक है, zero point zero one K G, क्योंकि 100 है, मैंने 1000 सोच लिया था, ठीक है। तो भाई इतना डिस्टेंस ट्रेवल करने तक वो रुक जाएगा, उस पर जो फोर्स लग रहा है वो बाहर की डायरेक्शन में है, क्योंकि पेड़ के अंदर बुलेट जा रही है तो पेड़ जो है वो बाहर की तरफ फोर्स लगा रहा है, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी बुलेट की कितनी है, ये रही, ठीक है। तो हम यहां पर क्या कर सकते हैं, इनिशियल वेलोसिटी का स्क्वायर, फाइनल वेलोसिटी का square is equal to initial velocity का square plus 2 times acceleration into displacement. तो भाई आपकी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, 5 सेंटीमीटर के बाद वो रुक जाएगा, यानी कि 0, और आपकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, 250 का स्क्वायर प्लस में 2 टाइम्स एक्सीलरेशन आपको पता नहीं है, और डिस्प्लेसमेंट आपकी 0.05 मीटर के बराबर है। And here goes your answer. आपके पास एक्सीलरेशन खुद ब खुद नेगेटिव आ जाएगा। सो एक्सीलरेशन इज 25 इंटू 25, 625 होता है, 62500, ठीक है। और यहां पर 2 इंटू 0.05 है, तो यहां पर मैं करता हूं 2 इंटू 0.05, इस पॉइंट को हटाते हैं, मल्टीप्लाई 100 ऊपर कर देते हैं, तो यहां से ये हटेगा, अब देखते हैं five one zero five zero zero, ठीक है, और ये हो जाएगा फाइव टू फाइव जीरो, तो ये आ जाएगा फाइव टू फाइव जीरो और इसके दो जीरो लूंगा, zero zero metre per second square minus में, यहां पर ये माइनस में क्योंकि इसको यहां लेके जाएंगे तो नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो एक्सिलरेशन आ गया मेरे पास इतना। अब एक्सिलरेशन आ गया मेरे पास, आपको बताना है फोर्स, तो फोर्स क्या होगा, मास टाइम्स एक्सिलरेशन। मास कितना है मेरे पास, वन अपॉन में हंड्रेड, ये रहा मेरे पास पॉइंट वन के जी, ठीक है, तो पॉइंट जीरो वन के जी, तो ये हो जाएगा one upon hundred multiply five two five zero zero zero. मैं मैग्नीट्यूड ले रहा हूं अभी, इसलिए मैंने नेगेटिव हटा दिया, दो जीरोस को मैं काट देता हूं तो ये बन जाएगा फाइव टू फाइव जीरो न्यूटन का फोर्स इस डायरेक्शन में बुलेट के ऊपर। और बुलेट ने कितना लगाया, न्यूटन के तीसरे नियम के अनुसार बुलेट भी इतना ही फोर्स ट्री पर लगाएगी इस डायरेक्शन में। अपने आप आ गया, डायरेक्शन भी मिल गया और यहां पर मैग्नीट्यूड भी आ गया, एज सिंपल एज that. तो देखो कितना सिंपल सा और इजी सा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो यहां पर ठीक है, हम्म, चलो अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, विद what acceleration, ठीक है, with what acceleration A should, uh, uh, with what acceleration A should the box of figure this descend so that the block of mass m exert a force mg by 4 on the box। काम खत्म। कितना सिंपल क्वेश्चन है। अब देखो ये रहा मेरे पास एक लिफ्ट, ठीक है, जिसमें एक बॉक्स रखा हुआ है, ठीक है, जिसका मास है कैपिटल एम और ये नीचे जा रहा है ए एक्सीलरेशन से, ए एक्सीलरेशन से, ठीक है। तो आपको बताना है कि एक्सीलरेशन ए कितना होना चाहिए कि ये बॉक्स जो है नीचे फ्लोर पर एम जी बाई फोर के इक्वल फोर्स लगाए, ठीक है। तो देखो यहां पर काम हो गया। तो भाई मैं एफ बी डी बना लेता हूं, एम का, इस ब्लॉक का एफ बी डी बना लेता हूं। और देखो कैसे इस ब्लॉक पर जो फोर्सेस लग रही हैं, इस ब्लॉक पर जो फोर्सेस लग रही हैं वो कितने हैं, कैपिटल एम जी नीचे की तरफ, और ये ब्लॉक फ्लोर पर फोर्स लगा रहा है तो फ्लोर इस पर फोर्स लगाएगा, और एफबीडी में मैं कौन सा फोर्स लूंगा, जो फोर्स इस, इस पर लग रहा है, that is your normal force, ठीक है। अब यहां पर शर्त क्या है, शर्त यह है कि एक्सीलरेशन की वैल्यू कितनी होनी चाहिए कि ये जो नॉर्मल फोर्स है, ऑब्वियसली ये इस पर एमजी बाई फोर के बराबर फोर्स लगाएगा तो ये फ्लोर भी उस पर एमजी बाई फोर के बराबर फोर्स लगाएगा, तो शर्त यह है कि एन की वैल्यू एमजी बाई फोर होनी चाहिए। बस काम खत्म। तो अब ये नीचे एक्सीलरेट कर रहा है तो भाई नीचे की डायरेक्शन में एक्सीलरेशन पॉजिटिव ले लिया। नीचे की तरफ फोर्स कौन सा है, एमजी माइनस, ऊपर की तरफ फोर्स कौन सा है, एमजी बाई फोर, तो नेट फोर्स नीचे की तरफ हो गया ये, और नेट फोर्स किसके बराबर होगा, मास टाइम्स एक्सीलरेशन। तो ए की वैल्यू आ गई, एम से एम कॉमन लेके काट दो तो four minus one three G by four is equal to your acceleration. तो अगर आप इस एक्सीलरेशन से जाओगे तो यहां पर आप जो, ये जो ब्लॉक है फ्लोर पर जो फोर्स लगाएगा वो एम जी बाई फोर के बराबर होगा। कितना सिंपल सा तो है ये चैप्टर, ठीक है। तो यहां पर हमने वैसे भी इजी क्वेश्चन ही लिए हैं, ठीक है। चलो तो अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। A force on a particle of mass 10 gram, ठीक है। अब एक यहाँ पर इसको रब करता हूँ, ठीक है। A force on a particle of mass 10 gram, एक पार्टिकल है जिसका मास गिवन है 10 ग्राम, ठीक है। इस पर जो फोर्स लग रहा है, ठीक है, जो फोर्स लग रहा है एफ वेक्टर, वो गिवन है 10 I cap plus 5 J cap newton, ठीक है। 10 न्यूटन एक्स डायरेक्शन में, 5 न्यूटन वाई डायरेक्शन में, ठीक है। If it starts from rest what would be its position at time t is equal to 5 second. 5 second बाद आपको इसकी पोजीशन बतानी है, तो पोजीशन बताने के लिए हम बना लेंगे अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस। तो भाई यहाँ पर इसका फोर्स एक्स डायरेक्शन में कितना है, 10 न्यूटन, और इसका मास है 10 ग्राम, ठीक है। तो 10 डिवाइडेड बाई 1000 यानी कि 1 अपॉन हंड्रेड के जी, ठीक है, 1 अपॉन हंड्रेड के जी, काम खत्म। तो फोर्स, ये फोर्स इन एक्स डायरेक्शन कितना है, एफ एक्स कितना है, 10 न्यूटन का, और वो किसके बराबर होगा, mass time acceleration in x direction. तो यहाँ पर आपका ए एक्स कितना हो जाएगा, ए एक्स हो जाएगा 10 अपॉन में मास, ठीक है। सिमिलरली एफ वाई कितना होगा, 5 न्यूटन का, वो होगा mass times acceleration in Y direction, तो ए वाई कितना हो जाएगा, 5 अपॉन में एम के इक्वल, काम खत्म। तो अभी 10 अपॉन एम, 5 अपॉन एम ही रखते हैं, लास्ट में उसकी वैल्यू पुट करके हम लोग निकाल लेंगे। तो भाई यहाँ का एक्सिलरेशन हमें पता चल गया, दैट इज 10 अपॉन में एम, वाई डायरेक्शन का एक्सिलरेशन दैट इज 5 अपॉन में एम। परपेंडिकुलर वेक्टर्स अपना अपना काम करेंगे, तो इनको अपना अपना काम करने देते हैं। तो भाई इनिशियल वेलोसिटी दोनों डायरेक्शन में 0, तो फाइनल यहाँ पर इनको हमें बताना है, कहाँ गया क्वेश्चन, 5 सेकंड बाद इनकी पोजीशन क्या होगी। तो भाई 5 सेकंड में ये कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करेगा एक्स में, तो मान लो ये डिस्प्लेसमेंट इन एक्स है, सिमिलरली उस 5 सेकंड में वाई में कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, ये एस वाई है, तो इसकी पोजीशन क्या होगी, ये रहा S x comma S Y, काम खत्म। ये आपकी पोजीशन आ गई, यही आपको करना है। तो पोजीशन निकालना है, आपके पास क्या क्या है, इनिशियल वेलोसिटी है, एक्सिलरेशन है, और आपको यहाँ पर टाइम गिवन है, और आपको यहाँ पर पोजीशन बताना है। तो सिंपल एक्स डायरेक्शन का पोजीशन क्या होगा, displacement in x direction, initial velocity मैं इस फॉर्मूले का यूज करूँगा U T plus half A T square, क्योंकि कांस्टेंट एक्सिलरेशन है। Initial velocity 0, 0 multiply T 0 हो जाएगा, 1 अपॉन टू, एक्सिलरेशन कितना है मेरे पास 10 अपॉन एम, मल्टीप्लाई टाइम कितना है 5, उसका स्क्वायर यानी कि 25, ठीक है। तो ये हो जाएगा 5, 5 इंटू 25, 125, तो एस एक्स हो गया मेरे पास 125 अपॉन में एम। अब एम की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देते हैं, 125 अपॉन में 1 अपॉन 100, तो मल्टीप्लाई 100 यहाँ गया, तो 12500 मीटर्स, ये मेरा पहुँच गया कहाँ पर, एक्स डायरेक्शन में, ठीक है। चलो अब सिमिलरली एस वाई निकालते हैं। इनिशियल वेलोसिटी मेरे पास 0 है, ठीक है, half acceleration in Y direction is 5 upon M multiply 5 का स्क्वायर 25, तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव वन ट्वेंटी फाइव अपॉन में टू एम, 125 अपॉन में टू एम, एम का वैल्यू हो जाएगा 1 अपॉन हंड्रेड, हंड्रेड को ऊपर लेते हैं, ठीक है। तो ये कट करता हूँ मैं यहाँ से सिक्स टू पॉइंट, वन जीरो फाइव, तो ये बन जाएगा सिक्स टू फाइव zero, six two five zero metres, काम खत्म। और ये आ गई मेरे पास पोजीशन, तो पोजीशन है यहाँ पर one two five double zero, one two five double zero comma six two five zero metres, ये आ गई आपकी पोजीशन। एंड यहाँ पर देखो क्वेश्चन हो गया, तो इसको मैं ऐसे रिप्रेजेंट करता हूं, ये रहा, this is my position vector. So my R vector is, यहां लिख देता हूं, R vector is one two five double zero I cap plus six two five zero J cap, bracket लगा के ये मीटर में है इसलिए यहां पर मीटर लगा दिया। देखो इतना सिंपल सा क्वेश्चन है ये, ठीक है। सो अभी हम लोगों ने जिस चीज, जिन चीजों को देखा वो लेवल 1 के क्वेश्चंस थे, और अभी लेवल 1 के कुछ और क्वेश्चंस हैं जो रोप के ऊपर हैं, बट क्योंकि अब वीडियो की लेंथ लंबी हो रही है, ठीक है, और इतने टाइम के बाद हमें ब्रेक लेना चाहिए, ठीक है। सो नेक्स्ट वीडियो इसी वीडियो की कंटिन्यूटी होगी जिसमें आगे के हम लोग लेवल 1 के ही क्वेश्चंस रहेंगे, बट वो रोप के ऊपर, पुली के ऊपर, इन चीजों के ऊपर रहेंगे, ठीक है। सो इस लेक्चर के लिए इतना ही। अगेन मेन मोटो यहां पर यही है कि क्वेश्चन सॉल्व करने की रेस में नहीं दौड़ना है, बल्कि उन क्वेश्चंस के जरिए अपने ज्ञान के इस्तेमाल की आदत डालनी है। जो ज्ञान हमारे पास है उसको रिवाइज करना है और उस ज्ञान को अप्लाई करने की प्रैक्टिस करनी है। आज हर परिस्थिति को सोचना है ताकि एग्जाम में किसी चीज के लिए हमें सोचने की जरूरत ना पड़े। सिंपल, इस चैप्टर के अंदर अगर हम जो ऑब्जर्व कर पाए वो ये एफबीडी लगाना है, फोर्सेस को अपने एक्स वाई फ्रेम में तोड़ना है, अगर थ्री, थ्री डायमेंशन में तो एक्स वाई जेड में तोड़ना है। Net force in X direction M M, mass into acceleration in X direction के बराबर, वाई डायरेक्शन का net force mass into acceleration in Y direction के बराबर, जेड डायरेक्शन भी है तो जेड डायरेक्शन का net force mass into acceleration in Z direction. बाकी का काम सब वेक्टर की तरह ही है क्योंकि ये खुद एक वेक्टर है, तो एक्स का निकालो, वाई का निकालो, पाइथागोरस करो, रिजल्टेंट मिलेगा, ट्रिग्नोमेट्री का इस्तेमाल करो, एंगल मिलेगा, ठीक है। और अगर जेड में है तो उसके लिए जब हम थ्री डी ज्योमेट्री पढ़ लेंगे तो वहां पर हम सारे एंगल्स को निकाल सकते हैं और रिजल्टेंट का डायरेक्शन भी बता सकते हैं थ्री डी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की मदद से। काम खत्म, इतना आसान सा चैप्टर है ये, ठीक है। तो नेक्स्ट, अ, वीडियो के अंदर इसी लेवल की कंटिन्यूटी रहेगी, उसके बाद हम लोग थर्ड लेक्चर के अंदर थर्ड क्वेश्चन आंसर की जो वीडियो होगी उसमें थोड़े बड़े क्वेश्चंस लेकर आएंगे, ठीक है। सो इस लेक्चर के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूं आपको मजा आया होगा। और सही नॉलेज को अगर आपको लग रहा है कि हम आपको सही नॉलेज दे रहे हैं तो अपने दोस्तों को इन वीडियोस को शेयर करो, ऐप को डाउनलोड करने को बोलो और यूट्यूब चैनल पर उनको सब्सक्राइब कराओ, क्योंकि right way of education provide करने के मिशन पर हम लोग आए हैं और यहाँ पर इन चीजों को हम निरंतर आपके लिए लेकर आते रहेंगे, ठीक है। सो इस लेक्चर के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye, जय हिंद।